दिल्ली में एक बेटी अपने पापा की हत्या का इंसाफ मांगने जंतर मंतर आई। मामला उड़ीसा काला हांडी जिले के भवानी पटना गांव का है, जहां जमीन जायदाद के लिए एक इंसान का खून कर दिया जाता है। इस मामले को दबाने की लगातार कोशिश की जाती है। बेटी रुकसाना का कहना है कि वो अपनी माँ, बड़ी बहन और छोटे भाई के साथ उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक के पास अपने पिता के खून का इंसाफ मांगने की गुहार लेकर गई। एक साल बीत गया लेकिन उसको कोई मदद नहीं मिली, इसलिए अब वो भारत सरकार से व प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से इंसाफ की अपील कर रही है।
क्या नाम है आपका?
शाहिदा बेगम।
कहाँ से आई हैं आप?
उड़ीसा कालाहांडी भवानी पटना से आए हूँ।
अच्छा, क्या समस्या लेके आप जंतर मंतर पर बैठे हुए हो?
यही समस्या है हमारा। ये जो हम मोदी जी के पास आए हैं, जितना भी हम लेटर लिख लिख के नहीं क्या दिए, मोदी जी, सोनिया जी, राहुल जी, केजरीवाल जी, मायावती जी, सबसे हम लेटर भेजे थे, किसी का पास लेटर नहीं गया। लेकिन हम लोग हमारा इंसाफ दो, हमारा मेरा पति को मार दिया है।
किस चीज़ का लेटर भेजा था आपने? किस चीज़ का इंसाफ चाहिए आप?
सीबीआई जांच हो जाए और जितना भी
जांच किसकी होनी है?
मेरा आदमी का मार दिए थे मेरा जेठ लोग, जमीन जायदाद के लिए मार दिए,
क्या हुआ था आपके आदमी के साथ? किसने मारा था आपके आदमी को? किसने मारा था?
मेरा जेठ लोग मारे,
अच्छा, कैसे मारा था?
बोलने से पॉइजन दे के मार दिए।
अच्छा, कब का मामला है आपका?
ये उन्नीस साल की बात है जी।
उन्नीस साल की बात। कहाँ का है और ये
भवानी पटना गांधी चौक।
क्या करते थे आपके हस्बैंड?
मेरा हस्बैंड जो डीलर दिए थे, राशन पानी जो देते थे।
क्या नाम है आपका?
रुकसाना बानो।
अच्छा, आप इनकी बेटी हो?
जी।
अच्छा, क्या हुआ था आपके पापा के साथ?
हमारे पापा को हमारे बड़े पापा लोग ही ज़मीन जायदाद के लिए जहर दे के मार दिए। उन लोग कांग्रेस पार्टी में एक लीडर है बोल के ये केस को दबाया जा रहा है। हमारा हम जो कि हमारे उड़ीसा के मुख्यमंत्री जी के पास भी गए लेकिन कोई हेल्प नहीं मिला। नवीन निवास क्राइम ब्रांच मानवाधिकारी महिला कमीशन उधर तरफ से कोई हेल्प नहीं मिला हमें। हमारे पुलिस प्रशासन तक भी हमारे साथ बहुत बदतमीजी से बात करते हैं। मर्डर केस का दफा लगा के भी अभी तक कोई कार्रवाई नहीं किया जा रहा है।
दिल्ली से ब्रजेश कुमार की रिपोर्ट। सहावर क्षेत्र के गांव बीनपुर कला पर मोटरसाइकिल सवार और प्राइवेट बस चालक में मामूली विवाद हो गया। देखते ही देखते दोनों पक्षों के दर्जनों लोग आमने सामने आ गए। दोनों पक्षों में मारपीट शुरू हो गई, जिसमें तीन लोग गंभीर रूप से घायल हो गए, जिन्हें उपचार के लिए अमापुर सीएचसी में भर्ती कराया गया है। घटनास्थल पर एक पक्ष ने आरोपियों की गिरफ्तारी की मांग करते हुए बीनपुर चौराहे पर जाम लगा दिया। घटनाक्रम के अनुसार सहावर तहसील थाना क्षेत्र के गांव नगला मुख्तियाल निवासी मोनेन्द्र पुत्र महेश अपनी मोटरसाइकिल से अमापुर से अपने गांव जा रहे थे। पीछे से आ रही एटा सहावर मार्ग की बस से हल्की सी चपेट में मोटरसाइकिल आ गई, जिसके बाद बस चालक अनिल यादव और मोटरसाइकिल सवार में कहासुनी हो गई। कहासुनी के बाद मोटरसाइकिल सवार ने आगे जाकर बीनपुर चौराहे पर बस को रुकवा लिया और बस चालक से कहासुनी, गाली गलौज और मारपीट करने लगा। बीनपुर निवासी एसआई मचल सिंह यादव ने चालक का पक्ष लेकर मुनेंद्र पुत्र महेश के साथ मारपीट कर दी। वह दोनों पुत्र जुगेंद्र व संजीव को मौके पर बुला लिया, जिसके बाद मुनेंद्र पुत्र महेश व संजीव पुत्र हरिराम के घायल होने की सूचना पहले से ही नगला मुख्तियार पुलिस ग्रामीणों ने घटनास्थल पर पहुंच मचल सिंह को ढूंढ दिया और शेष भाग गए। आरोपियों की गिरफ्तारी की मांग करते हुए बीनपुर चौराहे पर शाम पाँच बजे जाम लगा दिया और आरोपियों के दोनों मोटरसाइकिलों में तोड़फोड़ कर क्षतिग्रस्त कर दिया। सूचना मिलने पर मौके पर पहुंचे एसओ राजेश कुमार मीणा के आश्वासन के दो घंटे बाद गांव वालों ने जाम खोल दिया। घटनास्थल का एसडीएम संदीप कैला ने मुआयना भी किया। सहावर से पंकज मिश्रा की रिपोर्ट।